हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel TargetCivilServices में। आज है 23 सितंबर और 23 सितंबर से जितने भी Current Affairs के क्वेश्चन बनेंगे सारे क्वेश्चन को इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि हम जो भी Current Affairs के क्वेश्चन करते हैं उनके साथ जो भी एक्स्ट्रा फैक्ट बनते हैं जो आने वाले एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उन सभी को डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों ये जो Current Affairs के क्वेश्चन है वो आने वाले एग्जाम के लिए आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाले हैं। तो अब दोस्तों बात करते हैं लास्ट क्लास में जो क्वेश्चन आपसे पूछा था, हाल ही में टेस्ट में सबसे तेज 100 विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज कौन बने हैं? तो ये बन गए दोस्तों जसप्रीत बुमराह। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन थर्ड। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है दोस्तों जसप्रीत बुमराह जो सबसे तेज 100 विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज बन चुके हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो जसप्रीत बुमराह है इन्होंने कपिल देव का रिकॉर्ड तोड़ा है। जसप्रीत बुमराह ने 24 मैच में 100 विकेट लिए हैं। यहीं पे हम बात करें दोस्तों कपिल देव की, तो कपिल देव ने 25 मैच में 100 विकेट लिए थे। तो अब रिकॉर्ड तोड़ दिया है किसका दोस्तों? कपिल देव का। तो किसने तोड़ा है? तो जसप्रीत बुमराह ने। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन थर्ड। तो अब स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज के Current Affairs. पहला क्वेश्चन है कि प्रगति मोबाइल ऐप को किसने लॉन्च किया है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो प्रगति ऐप है इसे लॉन्च किया है भारतीय जीवन बीमा निगम ने। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन थर्ड। तो यहाँ पे दोस्तों हम बात करते हैं जो प्रगति है इसका फुल फॉर्म क्या है? तो performance review application growth and trend indicator, ये इसका फुल फॉर्म है। और हिंदी में अनुवाद है दोस्तों प्रदर्शन समीक्षा अनुप्रयोग विकास और प्रवृत्ति संकेत, इसका ये फुल फॉर्म हो गया। यहाँ पे दोस्तों इसे लॉन्च किसने किया है? तो भारतीय जीवन बीमा निगम ने। भारतीय जीवन बीमा निगम मतलब life insurance corporation of India की, जिसकी स्थापना 1 सितंबर 1956 को की गई थी। और इसका मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है। और वर्तमान में चेयरमैन एम आर कुमार है और एमडी कौन है दोस्तों? तो ये मिनी आई पे है। तो ये सभी इंपोर्टेंट पॉइंट है दोस्तों लाइफ इंश्योरेंस से, मतलब एल आई सी से, जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आपको दो पॉइंट याद रखने हैं, वो क्या क्या? तो प्रगति मोबाइल ऐप है, इसे लॉन्च किसने किया है? तो एल आई सी ने। और सेकंड पॉइंट आपको याद रखना है कि ये जो प्रगति है इसका फुल फॉर्म क्या है? तो ये दोस्तों performance review application growth and trend indicator, ये इसका फुल फॉर्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में आईएमएफ ने किस देश को दिए जाने वाले फंड पर रोक लगा दी है? तो दोस्तों ये कौन से देश को आईएमएफ फंड दे रहा था? तो ये अफगानिस्तान देश को। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन टू। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं आईएमएफ की, मतलब इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है इसकी जो स्थापना है वो 1944 में की गई थी। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है? तो ये वाशिंगटन डीसी में स्थित है, ये आपको याद रखना है। और साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक नीति है इसके एमडी है क्रिस्टियानो जॉर्जिया। और साथ ही दोस्तों सीईओ मतलब चीफ इकोनॉमिस्ट ऑफिसर की बात करें तो ये गीता गोपीनाथ है। और यहाँ पे अब बात करते हैं दोस्तों अफगानिस्तान देश की, तो तालिबान के कब्जे के दौरान जो अफगानिस्तान है दोस्तों, इसका नाम अब क्या हो गया है? तो इस्लामिक एमिरेट्स ऑफ अफगानिस्तान हो गया है। और अफगानिस्तान एशिया महाद्वीप में स्थित है और अफगानिस्तान की राजधानी की बात करें तो ये काबुल है। और यहाँ की जो करेंसी है दोस्तों वो अफगानी है। और साथ ही याद रखना है आपको कि अफगानिस्तान के जो नए प्रधानमंत्री बने हैं वो मोहम्मद हसन अखंद बने हैं। और आप देख सकते हैं दोस्तों, ये है अफगानिस्तान के प्रधानमंत्री मोहम्मद हसन अखंद। तो करेक्ट आंसर हो गया दोस्तों ऑप्शन टू अफगानिस्तान। आईएमएफ ने अफगानिस्तान देश को दिए जाने वाले फंड पर अब रोक लगा दी है। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत के अगले वायुसेना अध्यक्ष के रूप में किसे घोषित किया गया है? तो दोस्तों ये घोषित किया है वी आर चौधरी को। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन वन। और आप देख सकते हैं दोस्तों ये है वी आर चौधरी जो कि भारत के अगले वायुसेना अध्यक्ष होंगे। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि वायुसेना के वर्तमान में जो अध्यक्ष है वो राकेश भदौरिया है और इनका जो कार्यकाल है वो 30 सितंबर को खत्म हो रहा है। और इसी के साथ दोस्तों जो वायुसेना के नए अध्यक्ष बनने जा रहे हैं उनका नाम है वी आर चौधरी. बात कर लेते हैं वायुसेना की। तो वायुसेना की जो स्थापना है वो 8 अक्टूबर 1932 को की गई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है और वर्तमान में जो अध्यक्ष है वो राकेश भदौरिया है। और नए अध्यक्ष कौन बन जाएंगे दोस्तों? तो ये वी आर चौधरी बन जाएंगे। और साथ ही आपको याद रखना है कि भारतीय वायुसेना दिवस प्रतिवर्ष 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है दोस्तों कि हाल ही में शंघाई सहयोग संगठन का नौवां सदस्य कौन सा देश बना है? तो ये बन गया दोस्तों ईरान। करेक्ट आंसर क्या हो गया यहाँ पे? ऑप्शन थर्ड। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो शंघाई सहयोग संगठन है इसके जो नौ सदस्य है वो कौन कौन से हैं? तो सबसे पहले हम बात करें जो इससे पहले आठ सदस्य थे वो कौन कौन से हैं? तो ये दोस्तों चीन, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस, तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, भारत और पाकिस्तान थे। और अब नौवां देश कौन सा बन गया है? तो ये ईरान बन गया है। और मैप में देख सकते हैं दोस्तों आप ईरान की लोकेशन। यहाँ पे हम बात करें ईरान की, जिसकी राजधानी है दोस्तों तेहरान। और ईरान की जो मुद्रा है वो दोस्तों ईरानी रियाद। और यहाँ के जो राष्ट्रपति है वो कौन है? तो ये इब्राहिम रईसी है। ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ईरान से जो आपको याद रखने हैं। और यहाँ पे दोस्तों हम बात करें शंघाई सहयोग संगठन की, मतलब शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की, जिसकी स्थापना सन 2001 में की गई थी। और इसका जो मुख्यालय है वो बीजिंग चाइना में स्थित है। और साथ ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपको याद रखना है कि इसके जो सेक्रेटरी जनरल है, ये जो शंघाई सहयोग संगठन है इसके सेक्रेटरी जनरल कौन है? तो ये व्लादिमीर नूरू है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पंजाब के दो नए उप मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो ये बन गए दोस्तों सुखजिंदर रंधावा और ओपी सोनी। करेक्ट आंसर क्या है यहाँ पे? ऑप्शन थर्ड, उपयुक्त दोनों। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं हाल ही में पंजाब के नए मुख्यमंत्री और दो नए उप मुख्यमंत्री को नियुक्त किया गया है। यहाँ पे हम बात करें दोस्तों कि पंजाब के जो नए मुख्यमंत्री है उनका नाम क्या है दोस्तों? चरणजीत सिंह चन्नी। और साथ ही मैं आपको बता दूं यहाँ पे कि ये जो दो नए उप मुख्यमंत्री है उनका नाम क्या है? तो आप देख सकते हो दोस्तों ये है सुखजिंदर रंधावा और ये है दोस्तों ओपी सोनी, जिन्हें पंजाब के नए उप मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है। यहाँ पे हम बात करें दोस्तों पंजाब की, जिसकी स्थापना 1 नवंबर 1966 को की गई थी और पंजाब की जो राजधानी है वो चंडीगढ़ है और पंजाब के जो गवर्नर है वो बनवारी लाल पुरोहित है। और नए मुख्यमंत्री कौन बन गए दोस्तों? तो ये चरणजीत सिंह चन्नी बन गए हैं। और साथ ही आपको याद रखना है कि पंजाब के जो मुख्य न्यायाधीश है ये रविशंकर झा है और जो पंजाब का एक पड़ोसी देश है वो कौन सा है? तो ये पाकिस्तान है। और पंजाब के जो तीन पड़ोसी राज्य है वो कौन कौन से है ये देख लेते हैं। तो ये दोस्तों राजस्थान, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश है। बात करें पंजाब की लोकसभा सीट की तो ये तेरह, राज्यसभा सीट सात है। तो ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे पंजाब से जो आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में अफ्रीका और रूस में स्थित दो चोटियों को फतह करने वाली सबसे तेज भारतीय कौन बनी है? तो ये बन गई दोस्तों गीता समोता। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन वन। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है गीता समोता। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो गीता समोता है यह एक सी I S F अधिकारी है, मतलब केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल की अधिकारी है। और ये जो गीता समोत है इन्होंने दोस्तों अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी किलिमंजारो और यूरोप की सबसे ऊंची चोटी माउंट एल्ब्रुस पर फतह की है। और इसी के साथ दोस्तों यह सबसे तेज फतह करने वाली भारतीय भी बन गई है। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो माउंट किलिमंजारो है यह अफ्रीका महाद्वीप के तंजानिया देश में स्थित है। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में जारी आईसीसी महिला बल्लेबाजी रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रही है? तो इसमें शीर्ष पर रहने वाली है दोस्तों मिताली राज। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? Option third. और आप देख सकते हो दोस्तों ये है भारतीय प्लेयर मिताली राज जो कि आईसीसी महिला बल्लेबाजी रैंकिंग में शीर्ष स्थान पर रही है। यहाँ पे हम दोस्तों बात करें आईसीसी की, मतलब इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की, तो विश्व में जितने भी क्रिकेट के मैच होते हैं उसे रेगुलेट कौन करता है? तो आईसीसी रेगुलेट करता है। और यहाँ पे हम बात करें कि ये जो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद है इसकी जो स्थापना है वो कब की गई थी? तो 15 जून 1909 को। और इसका मुख्यालय दुबई संयुक्त अरब अमीरात में स्थित है। और इसके जो प्रेसिडेंट है मतलब चेयरमैन है वो कौन है दोस्तों? तो ये ग्रेग बार्कले है। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है ग्रेग बार्कले जो कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के चेयरमैन हैं। और अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। हाल ही में एडीबी से किस देश को 60 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि एडीबी से नेपाल देश को 60 मिलियन डॉलर के ऋण की मंजूरी मिल गई है। तो बिजली आपूर्ति के आधुनिकीकरण के लिए एशियन डेवलपमेंट बैंक ने 60 मिलियन डॉलर की जो मंजूरी है वो किसको दी है दोस्तों? नेपाल को। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन फोर। और आप मैप में देख सकते हो दोस्तों, ये है नेपाल, जिसकी राजधानी है काठमांडू। और यहाँ पे दोस्तों सबसे ऊंची चोटी है, मतलब एशिया की जो सबसे ऊंची चोटी है वो कौन सी है? तो ये माउंट एवरेस्ट है, जिसकी हाइट कितनी है इसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है। यहाँ पे दोस्तों हम बात करें एडीबी की, मतलब एशियन डेवलपमेंट बैंक की, जिसकी स्थापना 1966 को की गई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वो मनीला फिलीपींस में स्थित है। और वर्तमान में इसके जो प्रेसिडेंट है वो मासातसुगु असाकावा है। याद रखना है प्रेसिडेंट कौन है? तो मासातसुगु असाकावा इसके वर्तमान में प्रेसिडेंट है। और अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो क्वेश्चन है कि दोस्तों एमी अवार्ड का जो संबंध है वो किस क्षेत्र से है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो एमी अवार्ड है इसका जो संबंध है वो टेलीविजन से है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन टू। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि हाल ही में तिहत्तरवा प्राइम टाइम तिहत्तरवा प्राइम टाइम एमी अवार्ड समारोह का जो आयोजन है वो लॉस एंजलिस कैलिफोर्निया में किया गया है। यह एक अमेरिकी पुरस्कार है जो टेलीविजन उद्योग में उत्कृष्टता को मान्यता देता है। तो याद रखना है आपको कि ये जो एमी अवार्ड है इसका जो संबंध है वो किस क्षेत्र से है? तो ये टेलीविजन से है। और हाल ही में दोस्तों तिहत्तरवा एमी अवार्ड का जो आयोजन है वो लॉस एंजलिस कैलिफोर्निया में किया गया था। यहाँ पे दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट एमी अवार्ड दिए गए हैं, वो देख लेते हैं। बात करें दोस्तों उत्कृष्ट ड्रामा सीरीज की, तो ये किसको मिला है? द क्राउन को। उत्कृष्ट अभिनेता कॉमेडी में किसे मिला है? तो ये जेसन सुदेकिस को मिला है। और यहीं पे दोस्तों बात करें उत्कृष्ट अभिनेता सीमित श्रृंखला या मूवी में, तो ये दोस्तों इवान मैकग्रेगर को मिला है। और यहाँ पे हम बात करें उत्कृष्ट अभिनेत्री की, तो कॉमेडी में बात करें दोस्तों तो ये जीन स्मार्ट को मिला है। और उत्कृष्ट अभिनेत्री नाटक में बात करें तो ये ओलिविया कोलमैन को मिला है। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट एमी अवार्ड मिले हैं, वो हमने आपको बता दिए। यहाँ पे दोस्तों आपको दो क्वेश्चन याद रखने हैं कि एमी अवार्ड का जो संबंध है वो किस क्षेत्र से है, तो ये टेलीविजन से है। और इसका जो तिहत्तरवा जो प्राइम टाइम एमी अवार्ड समारोह है इसका जो आयोजन है वो कहाँ पर किया गया है, तो लॉस एंजलिस कैलिफोर्निया में किया गया है। ये दो ही क्वेश्चन यहाँ से आपसे पूछे जा सकते हैं। और आज का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों कि हाल ही में आपदा जोखिम न्यूनीकरण और प्रबंधन के क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत और किस देश के बीच समझौता हुआ है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो आपदा जोखिम न्यूनीकरण और प्रबंधन के क्षेत्र में एक सहयोग किया है वो किन दो देशों के बीच हुआ है, तो भारत और इटली के बीच हुआ है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन थर्ड। तो यहाँ पे दोस्तों हम बात करते हैं इटली की, तो आप मैप में देख सकते हो दोस्तों ये है इटली जिसकी राजधानी है रोम और यहाँ की जो मुद्रा है वो यूरो है। और वर्तमान में यहाँ की जो प्राइम मिनिस्टर है, प्रधानमंत्री है वो कौन है, तो ये मारियो ड्रागी है। तो ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना है आपको इटली से।
और अभी तक दोस्तों आपने हमारे लेक्चर को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दे, शेयर भी कर दे। अगर आपको हमारी मेहनत अच्छी लगती हो तो इसे कमेंट में जरूर बताएं। और अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं आज के क्वेश्चन ऑफ द डे की। तो इसका जवाब सभी बच्चों को कमेंट सेक्शन में देना है कि सितंबर 2021 को टोक्यो पैरालंपिक के समापन समारोह में भारतीय दल का जो ध्वजवाहक है वो कौन थी। इसका सही जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है। और इन्होंने दोस्तों टोक्यो पैरालंपिक में कौन सा मेडल भी जीता है ये आपको बताना है। तो आज का जो लेक्चर है वो यहीं पर एंड होता है। अगर आपको हमारा लेक्चर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए दोस्तों, शेयर करिए। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर करें। Thank you so much guys for watching this video. Bye bye, take care.